नमस्कार दोस्तों, टेक्सटाइल ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है। आज के विषय में weaving के बारे में पूरा बेसिक समझेंगे, तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। weaving की सारी प्रोसेस को समझने के लिए सबसे पहले हम weaving का फ्लो चार्ट समझेंगे। तो अभी तक हमने स्पिनिंग की प्रोसेस की। स्पिनिंग के प्रोसेस से हमें जो यान मिला उस यान को हमने दो भागों में बांटा, एक को बार पर बोल दिया और एक को वेफ्ट बोल दिया। एक को बार पे यान बोला, एक को वेफ्ट यान बोला। जिस प्रकार से ईश्वर एक है, लेकिन कोई उसको अल्लाह बोलता है, कोई उसको भगवान बोलता है, है तो वो एक। इसी प्रकार से धागा एक है, हमने दो भागों में सिर्फ नाम के लिए बांटा है, बार्ब और वेफ्ट बोल दिया। तो अब इसकी प्रोसेस को समझते हैं। पहले वेफ्ट की प्रोसेस समझते हैं। धागा वही है, तो वेफ्ट को हम सबसे पहले वाइंडिंग मशीन में लाएंगे, कोन बनाएंगे, उसके बाद उसकी रीवाइंडिंग करके पर्न बनाएंगे, P I R N pirn winding. आप चित्र में देखते जाइए, समझते जाइए और इसको आप लिखते भी जाइए। पर्ण बनाने के बाद हम डायरेक्ट वो पर्ण को लूम में भेज देते हैं। लूम मशीन हो गई जहाँ कपड़ा बनेगा, ठीक है। तो ये होगा वेफ्ट की प्रोसेस। अब जो बार्फ का यान है उसके लिए हम बाइंडिंग मशीन में कोन बनाएंगे, बड़ा कोन। उसके बाद उसको बार्पिंग मशीन में भेजेंगे। बार्पिंग मशीन के बाद बीम बनता है, बीम को साइजिंग में भेजेंगे। साइजिंग ये बेड प्रोसेसिंग की क्रिया होती है, साइजिंग करना, तो इसको भी हम बाद में समझेंगे। तो वाइंडिंग मशीन में हमने वार्प के यान को भेजा, उसके बाद बार्पिंग में भेजा, फिर साइजिंग में भेजा, उसके बाद ड्राइंग प्रोसेस की, और जो बीम बना वीवर्स बीम कहलाएगा, उसको लूम में लगाएंगे और कपड़ा बनेगा। और एक दूसरी प्रोसेस होगी बार्प की ही, कि वाइंडिंग मशीन में कौन बने उसको सेक्शनल वार्पिंग मशीन में भेजेंगे। सेक्शनल वार्पिंग मशीन में क्या है, हम अलग-अलग कलर के यान का बीम बनाते हैं, उसको सेक्शनल वार्पिंग बोलते हैं। इस वार्पिंग में क्या है, जो बार्प यान की जो लेंथ होती है वो बहुत ज़्यादा नहीं होती, इसलिए सेक्शनल वार्पिंग करते हैं। तो हमारा जो मेन इंडस्ट्री में चलता है अधिकांश वो वार्पिंग है, उसके बाद वाइंडिंग है, बार्प के लिए है वाइंडिंग, वार्पिंग, साइजिंग, ड्राइंग और लूम में वीवर्स बीम जो बनता है वो लग जाता है, ठीक है। ये फ्लो चार्ट weaving का था। अब इसके बाद दूसरी प्रोसेस पे आते हैं। वीवर्स बीम बना, अब ये बीम को हम लगाएंगे लूम पर। तो अब हम समझेंगे लूम के बारे में।
लूम का क्लासिफिकेशन कि भैया लूम क्या है, कितने प्रकार का है, कैसे कैसे वर्क करता है। तो हम आज के वीडियो में बेसिक समझ रहे हैं सब कुछ, जो एग्ज़ाम में भी आने वाला है, एग्ज़ाम में भी आप इसी को लिखोगे, यही पूछा जाता है हर जगह पे, क्योंकि बेसिक आपको मालूम होना चाहिए। टेक्नोलॉजी जितनी बढ़ती जाएगी उतना मॉडर्न होता जाएगा, वो चीज़ें अलग है, बेसिक आपको याद होना चाहिए। तो क्लासिफिकेशन weaving मशीन का करते हैं। तो दो प्रकार की weaving मशीन होती है, एक को बोलते हैं सिंगल फेस weaving मशीन और एक को बोलते हैं मल्टी फेस weaving मशीन। तो हमारे भारत में सिंगल फेस weaving मशीन का प्रचलन सबसे ज़्यादा होता है, मतलब हंड्रेड परसेंट यही चलता है, ये समझ लो आप। तो सिंगल फेस weaving मशीन में दो प्रकार के लूम होते हैं, एक शटल लूम होता है, एक शटल लेस लूम होता है। अब लूम को अच्छे से समझना, मेरी बात को दिमाग में बिठाना। ये ये जो हम कभी-कभी नाम सुनते हैं कि लूम कितने प्रकार के होते हैं और ये नाम क्यों है या वो नाम क्यों है, जैसे ये शटल है या शटल लेस है तो ये क्यों है। तो देखो, लूम का जो बेसिक ढांचा है वो सेम रहता है, लेकिन जो हम वेफ्ट का यान इंसर्ट करते हैं कपड़ा बनाने के लिए, तो वो इंसर्ट करने की जो प्रोसेस है उसको हम अगर कितने अलग ढंग से कर सकते हैं, जितने अलग ढंग से करेंगे उतने लूम के नाम हो जाएंगे। जैसे कि हम शटल डाल के कर रहे हैं वेफ्ट वेफ्ट को इंसर्ट, तो शटल लूम हो गया, शटल को हटा दी तो शटल लेस लूम हो गया। तो अभी अधिकांश अब तो शटल लेस लूम चलते हैं इंडिया में, शटल वाले लूम तो बंद ही हो गए हैं। आपको गुजरात में कहीं छोटा सा सूरत वूरत में वापी आपी में कहीं बिल्कुल एक एक दो दो रूम किसी ने घरों में रख के रखे हैं, वो लोग खटपिट खटपिट करते रहते हैं, वो शटल वाले लूम चलाते हैं। तो शटल लूम का अगर वर्गीकरण करेंगे तो ये तीन प्रकार के हैं वैसे। एक इसमें शटल में देखो hand loom हो गया, power loom हो गया और automatic loom हो गया। तो hand loom वो लूम होता है जो अपने हाथ के द्वारा चल रहा है या पैर की सहायता से, जिसको हम खुद चला रहे हैं मैन्युअली। power loom वो हो गया जिसमें हम थोड़ा सा बिजली का भी यूज़ कर रहे हैं, हाथ पैर का भी यूज़ कर रहे हैं, वो power loom में आ गया। और जो automatic loom होते हैं उसमें टोटल बिजली का पावर का यही सप्लाई होती है और थोड़ा ठीक होता है। जो हैंडलूम power loom से थोड़ा ठीक होता है, इंसान की इतनी आवश्यकता इसमें कम पड़ती है। तो ये हुई शटल लूम की बात। अब दूसरी बात करते हैं शटल लेस लूम की। तो इसमें तीन प्रकार के लूम आते हैं, एक प्रोजेक्टाइल, एक रेपियर और एक जेट। तो अभी पूरी इंडस्ट्री में अगर देखें तो तीन ही लूम चल रहे हैं भारत में। प्रोजेक्टाइल लूम में आपको मिलेगा या रेपियर मिलेगा या जेट मिलेगा, लेकिन अधिकांश रेपियर और जेट बहुत ज़्यादा ही सर्वाधिक चल रहे हैं अभी तो। तो प्रोजेक्टाइल में भी दो प्रकार का हो गया, सिंगल प्रोजेक्टाइल लूम और मल्टीपल प्रोजेक्टाइल लूम। रेपियर की बात करें तो इसमें रेजिड rapier loom हो गया और फ्लेक्सिबल rapier loom हो गया। जेट की बात करें तो वाटर जेट का नाम भी सुना होगा, एयर जेट का नाम भी आपने सुना होगा, यदि weaving पढ़ पढ़ रहे हो आप, टेक्सटाइल वाले हो तो। तो अपन अभी आपने शटल वाला लूम को समझ लिया कि power loom, hand loom और automatic loom में। अब अपन शटल लेस लूम को समझते हैं। तो प्रोजेक्टाइल क्या हो गया और रेपियर क्या हो गया और जेट क्या हो गया। तो पहली बात तो ये नाम क्यों रखे, तो मैंने आपको बताया कि जो लूम है ना, लूम का सब कुछ बेसिक वही रहेगा, कपड़ा बनने की प्रोसेस भी वही रहेगी, लेकिन जो बार जो बार के यान तो ऐसे रहते हैं वर्टिकल, और जो हॉरिजॉन्टल यान होते हैं वो वेफ्ट के यान होते हैं। तो जो हम हॉरिजॉन्टल यान डालते हैं बार्ब के बीच में से, जब शेड बनता है और बार्ब के बीच में से हम वेफ्ट को इंसर्ट करते हैं, तो वो इंसर्ट करने की जो हमने टेक्निक खोजी है नई नई प्रकार की, उनको ये लूम के नाम में दे दिया है। जैसे प्रोजेक्टाइल है तो एक डिवाइस है प्रोजेक्टाइल, शटल, जहाँ शटल थी वो लकड़ी की शटल होती थी, उसमें हम बॉबिन फंसाते थे, वो बॉबिन को पर्ण बोलते हैं, P I R N, पर्ण। तो शटल में पर्ण फंसा के हम वेफ्ट यान को बार्ब के बीच में से डालते थे और हमारा कपड़ा बनता था। अब जो हमने थोड़ा सा और मैकेनिज्म उसका मॉडिफाई किया लूम का, तो हमने जो प्रोजेक्टाइल लाए वो शटल जैसा ही है, लेकिन वो स्टील का होता है, छोटा होता है, स्पीड बहुत तेज़ होती है, बिजली से चलता है, पावर से चलता है, तो स्पीड बहुत तेज़ होती है। तो एक सेकंड में अगर देखें तो दो दो तीन बार वो वेफ्ट को इंसर्ट कर देता है जो प्रोजेक्टाइल में। उसका जो रेपियर है, तो रेपियर भी ठीक इसी प्रकार से प्रोजेक्टाइल जैसे ही होता है, लेकिन इसकी स्पीड और तेज़ है। अब जेट लूम की बात करें तो वाटर जेट और एयर जेट, तो जो एयर जेट है तो उसमें जो वेफ्ट का यान है वो हवा के प्रेशर से कप बार्ब की सीट में के बीच में से पास होता है। और वाटर जेट में भी सेम प्रोसेस है, लेकिन वाटर जेट का सबसे ज़्यादा यूज़ सिंथेटिक धागों के लिए किया जाता है, लेकिन एयर जेट सबसे अभी तो पूरा एयर जेट ही चल रहा है इंडस्ट्री में। तो ये क्लासिफिकेशन weaving का हो गया।
अब अपन पैसेज को समझते हैं कि किस प्रकार से लूम में कपड़ा बनता है। तो देखो, कितने भी प्रकार के लूम हो, एक हज़ार प्रकार के भी लूम हो, लेकिन जो जो मैं पैसेज समझा रहा हूँ, यही पैसेज सारे लूम में चलेगा। कितने भी प्रकार के, कितना भी मॉडर्न लूम हो, कितना भी पुराना लूम हो, hand loom हो, जब वो वाटर जेट हो या मल्टीपल लूम हो, कोई सा भी लूम हो, तो सब में एक ही प्रकार की क्रियाविधि लगेगी। अभी हमने क्या समझा था, क्लासिफिकेशन ऑफ weaving. तो हमने सिंगल फेस को समझा है, मल्टी फेस में मल्टी फेस weaving मशीन का यूज़ होता नहीं है, तो ये आप देख लीजिए, लेकिन लिख लीजिए, जब चार्ट बनाने को आए तो ये पूरा चार्ट आप बनाएंगे पेपर में। तो मल्टी फेसिंग weaving मशीन की बात करेंगे तो इसमें दो प्रकार के हैं, बार्ब वीव और फीलिंग वीव। फीलिंग वीव में दो प्रकार के लूम आते हैं, सर्कुलर और फ्लैट लूम। बस ये है, इसको ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है, ये चलते भी नहीं है और तब इनके बारे में पूछा भी नहीं जाता, कोई इंडस्ट्री में ही नहीं चल रहा है। तो अपन अब पैसेज समझते हैं कि किस प्रकार से कपड़ा बनता होगा। तो आज जो मैं समझा रहा हूँ, जो बेसिक समझाऊंगा, बहुत पूरा अंदर मैकेनिज्म नहीं समझाऊंगा, ठीक है ना, कि कौन सा व्हील लगा है, व्हील को किस अप डाउन क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, तो ये चीज़ें नहीं समझाएंगे, अपन पैसेज समझेंगे। जैसे बाइंडिंग मशीन में मैंने पैसेज समझाया था, या जो भी पुराने वीडियो आपने देखे होंगे वो सब मैंने जो पैसेज समझाया इसी प्रकार से पैसेज weaving मशीन का भी समझा रहा हूँ। तो आप चित्र देखते जाइए और समझते जाइए। अब चित्र में देखिए एक नंबर पे लिखा है वीवर्स बीम, ठीक है। तो अभी हमने जब फ्लो चार्ट समझा weaving मशीन का, तब हमने देखा कि वीवर्स बीम कैसे बना, कि बार्ब और वेफ्ट का जो यान है उनकी जो प्रोसेस हुई, बार्बिंग प्रोसेस हुई, साइजिंग प्रोसेस हुई, ड्राइंग प्रोसेस हुई, उसके बाद जो बीम बनता है उसको वीवर्स बीम बोलते हैं। ये लूम में बैक साइड पीछे की ओर लगता है, ठीक है। ये वीवर्स बीम हमारा बन के तैयार हुआ, इसको हमने लूम में पीछे की ओर लगाया। उसके बाद दो नंबर पे है बैक रेस्ट। तो जो वीवर्स बीम में जो बार्ब के धागे होंगे वो काफ़ी लेंथ में होते हैं, तो हमने एक सपोर्टर बैक रेस्ट जो है वो एक सपोर्टर का काम करती है, एक रोड है, वो सपोर्टर सपोर्ट के लिए लगा के रखा है। तीसरे नंबर पे है ड्रॉप वायर। तो ड्रॉप वायर में से हम बार्ब के यान को पास करते हैं, ठीक है। ये जो पैसेज है ना, ये पूरा बार्ब का पैसेज है कि बार्ब के यान वीवर्स बीम से अंतिम फैब्रिक तक किस प्रकार से पैसेज, किस प्रकार से रास्ते में जाता है, वो है पूरा पैसेज में।
और यही रहता है, यही सब कुछ है, आपको यही समझना है। बाकी अगर लूम के नाम आपके दिमाग में कंफ्यूजन करते हैं कि rapier loom क्या होता होगा, air jet loom क्या होता है, तो उसमें जो पिकिंग की प्रोसेस है, वेफ्ट इंसर्ट होने की प्रोसेस, बस उसको मॉडिफाई किया, इसलिए लूम के नाम चेंज हो गए हैं। बाकी लूम का बेसिक सेम है, भले वो कोई सा भी लूम है। तो तीसरे नंबर पे है ड्रॉप वायर। ये ड्रॉप वायर बार्ब के बीच, बीच में से हम निकालते हैं, तो ये बार्ब पे ऐसा टंगा हुआ रहता है। अगर एक भी धागा टूटता है तो ये नीचे की ओर गिरता है और मशीन बंद हो जाती है। स्टॉप मोशन का काम करता है ड्रॉप वायर। चौथे नंबर पे है हील्ड आई। तो हील्ड आई क्या होता है? हील्ड आई हमने इसलिए लगा के रखे, जो चित्र में आप देखते भी जा रहे हो कि ये दिखता कैसा हील्ड आई इस, इस प्रकार से दिखता है। इसके बीच में से हम यान को पास करते हैं, इसलिए करते हैं कि यान एक दूसरे में उलझे ना। अगर हील्ड आई नहीं लगाएंगे तो यान तो एक दूसरे में उलझने लगेगा, क्योंकि जो वीवर्स बीम है उसमें इंडिविजुअल यान है, एक एक यान को हमने लपेटा है। वार्पिंग प्रोसेस में हज़ार कोण रहते हैं, वो हज़ारों कोनों से हम एक बीम बनाते हैं, तो उसमें इतने हज़ारों से धागे हैं और लेंथ हो बहुत है उनकी, आठ लाख, पंद्रह लाख, पैंतीस लाख, इस प्रकार से लेंथ है उसकी बार्ब बीम की, बार्ब धा, धागों की। तो इस प्रकार से हमने ये हीड आई लगा के रखी ताकि धागे एक दूसरे में उलझना, उलझेंगे तो ब्रेकेज ज़्यादा होगा, इसलिए हीड आई को लगा के रखा है। पाँचवें नंबर पे हील्ड है, तो हील्ड वो है जिसमें हील्ड आई लगी हुई होती है। फिर है छठवें नंबर पे रोलर रिवर्सिंग मोशन। तो मैं अब ये चीज़ मेन है, रो, रोलर रिवर्सिंग मोशन। इसमें क्या होता है कि जो बार्ब के धागे हैं वर्टिकल, तो बार्ब के धागे जब ओपन होंगे तभी वेफ्ट का यान इंसर्ट हो सकता है, बीच में से पास हो सकता है, नहीं अन्यथा नहीं हो पाएगा। अगर वो ओपन ही नहीं होगा, शेड नहीं बनेगा तो वेफ्ट यान नहीं जा पाएगा। तो वेफ्ट यान जा सके इस प्रकार से हमने, हम बोलते हैं कि शेडिंग की प्रोसेस होती है, मतलब वो बार्ब की जो सीट है वो खुलती है, तो बार्ब की सीट खुलती है। तो यह है रोलर रिवर्सिंग मोशन छठवें नंबर पे। तो इसके नीचे आप चित्र में देखो तेरहवां नंबर क्या है, shading camp, shading, shading camps. तो ये शेडिंग कैम्प में क्या है, एक बाउल लगी है, आप चित्र में देखो बाउल, तो ये अप डाउन अप डाउन करवाता है, मतलब शेड उठता है फिर बंद होता है, फिर उठता है फिर बंद होता है, मतलब उठता है जब वेफ्ट का यान पास हो जाता है फिर बंद हो जाता है, फिर कपड़े बन, फिर कपड़े बनने की प्रोसेस, फिर उठता है, फिर वेफ्ट का यान अंदर जाता है, फिर मतलब ये हर सेक मतलब एक सेकंड में होता रहता है, हर सेकंड ऊपर नीचे up down up down up down ये होता रहता है, शेड शेडिंग प्रोसेस होती रहती है। तो जो रोलर है, रोलर है जो ये रिवर्सिंग रोलर है, तो ये एक टाइम में क्लॉकवाइज घूमेगा, एक, एक टाइम में एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, ताकि ये ऊपर अप डाउन अप डाउन हो सके। उसके बाद सातवें नंबर पे है रीड, जो सातवें नंबर पे रीड है। तो रीड का क्या हमने कनेक्शन करके रखा है बारहवें नंबर से, सिले से, ठीक है। सातवें नंबर का रीड देखो और बारहवें नंबर देखो, एक रोड टाइप की है, उसको सिले बोलते हैं। तो ये सिले पे रीड लगी होती है, ये ये भी मोशन करता है, ये बैकवर्ड फॉरवर्ड ऐसे आगे पीछे आगे पीछे ये भी होता है। तो मतलब जब आगे रहता है तब पिक इंसर्ट होती है, फिर ये पीछे लेके जाता है वो वेफ्ट के धागे को, ताकि कपड़ा बन सके। इस प्रकार से ये होता रहता है, अप डाउन आगे पीछे आगे पीछे, ये भी आगे फॉरवर्ड बैकवर्ड होता रहता है। वेफ्ट का धागा बीच में से इंसर्ट होता है और कपड़ा हमारा बनता रहता है। इसके बाद है शटल। तो शटल अब यही मेन प्रोसेस है, ये पिकिंग की साइड वाली चीज़ है, ये पिक करना, पिक करना मतलब वेफ्ट को इंसर्ट करना। अभी हमने लूम का वर्गीकरण देखा था, क्लासिफिकेशन, तो उसमें शटल की बात हुई थी। दो प्रकार के लूम हमने देखे थे, शटल और शटल लेस। तो अब ये हम क्या है, पुराना लूम पड़ रहा है, power loom में या automatic loom में या hand loom में शटल का यूज़ होता था। तो जो शटल है जिस प्रकार से दिखाई देती है, ये लकड़ी की है, इसके बीच में पर्ण लगा हुआ है, ये बीच में जो बोबिन लगी है, जब ये बार्ब यार्न के शेड में से पास होती है तो अपना एक पिक डाल देती है, एक धागा, ताकि कपड़ा बन सके। तो ये प्रोसेस होती है। तो ये शटल हो गया आठवें नंबर पे। नौवें नंबर पे है क्लोथ फेल। तो जो वो जहाँ तक ये सिले जाती है, रीड जाती है उस पिक को छोड़ने, उसको बोलते हैं क्लोथ फेल। फिर है फ्रंट रेस्ट दसवां नंबर। तो जैसे दूसरा नंबर था बैक रेस्ट, वैसे दसवां नंबर है फ्रंट रेस्ट, मतलब एक रॉड लगा के रखी है सपोर्ट के लिए कि कपड़ा तो अब बन ही रहा है ना। ग्यारहवें नंबर पे है टेकअप रोलर, मतलब जो अब कपड़ा बन चुका है जितना उसको टेक कर रहा है वो रोलर, उन अपने आप टेक करते जा रहे हैं, उसको रखते जा रहे हैं राउंड राउंड में।
उसके बाद अपन बारह नंबर सिले को समझ गए जिस पर रीड लगी हुई है। और तेरहवा नंबर है शेडिंग कैंप, जो बार्ब शेड को ओपन करता है, फिर क्लोज करता है, फिर ओपन करता है, फिर क्लोज करता है। ये तेरह नंबर का काम है। और चौदहवें नंबर पे है क्लोथ रोलर, मतलब कपड़ा बनने के बाद जिस रोलर पे लपट राउंड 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 होगा, लपटाएगा, उसको बोलेंगे क्लोथ रोलर। ठीक है, अब थोड़ी बहुत कन्फ्यूज़न होगी, मुझे समझाने में भी थोड़ी दिक्कत आई है और आपको भी थोड़ी बहुत कन्फ्यूज़न होगी, लेकिन बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न नहीं है। अब आपको करना क्या है, एग्ज़ाम में यही चित्र बनाना है, इसको आँख मूछ के बना दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। और यदि इससे अच्छा आपके पास है तो आप वो बनाइए, लेकिन उसको देखो बहुत अच्छे तरीके से बनाइएगा, क्योंकि सामने वाला जब चित्र देखता है, वो चित्र के हिसाब से नाम देखता है, तो वो ये समझ जाता है कि आपको चीज़ आती है, आप इसके बारे में जानते हो। तो वो थ्योरी इतनी ना भी पढ़े और चित्र, और अगर आपके चित्र के दर्शा हुए नाम को अगर पढ़ के खुश हो जाएगा तो वो समझ जाएगा आपको आता है, तो वो ज़्यादा थ्योरी पे ध्यान नहीं देगा फिर। तो ये पैसेज आप बना लीजिए, या फिर इससे अच्छा भी देखो नाम चौदह मैंने शो किए हैं जो मेन मेन है, आप ज़्यादा भी कर सकते हो, पंद्रह बीस पच्चीस तक आप कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन कम, कम से कम पंद्रह से बीस नाम तो होने ही चाहिए। तो मैंने चौदह नाम शो किए जो बहुत ज़रूरी, ये तो होना ही चाहिए मतलब। तो इसमें कुछ नहीं है, अभी मैंने बताया आपको एक नंबर था बिवर्स बीम से चौदहवां नंबर तक क्लोथ रोलर तक, यान बार्ब का यान का ही हमने पैसेज समझा है, और यही चीज़ पूछी भी जाती है, यही चीज़ ही होता है सब कुछ, पूरी प्रोसेस ही weaving की ये है। और बाकी जो हम हमारे दिमाग में जो डर है rapier loom को लेके, air jet loom को लेके, प्रोजेक्टाइल लूम को लेके, शटल लेस लूम को लेके, इसमें कुछ नहीं है। जो पिकिंग की प्रोसेस है, वेफ्ट इंसर्ट करने की जो प्रोसेस है, उसको हम मॉडिफाई कर दिया तो लूम के नाम चेंज हो गए हैं। हमने उसको हवा के थ्रू पास किया वो यान को तो एयर जेट नाम दे दिया। शटल को हटा के एक स्टील का छोटा सा टुकड़ा हमने एक मैकेनिक मैकेनिज्म बना के उससे पास कर रहे हैं तो हमने उसको रेपियर नाम दे दिया। बाकी जो पैसेज मैंने समझाया है ना, वो हर लूम का सेम रहता है, कितना भी पुराना लूम हो कितना भी नया लूम हो। तो आप बिंदास इसको देख लीजिए, पढ़ लीजिए, इसको पूरा चित्र को याद कर लीजिए और एक एक चीज़ को आप समझाना है। जिस बिवर्स बीम मैंने समझाया, मैंने चार लाइन में समझाया तो आप छः लाइन में लिखिए इसको अब, क्योंकि मैंने आपको तो पूरा समझा दिया, लिख के मैंने नहीं बताया। आप लिखोगे जब एग्ज़ाम में तो अच्छे से उसको और समझ के, पढ़ के, वीडियो को देख के, अपने हिसाब से भी जो आपके पास नोट्स होंगे उसके हिसाब से भी थोड़ा बढ़ा के अच्छे से लिखिएगा। बाकी तो ये मैंने इंट्रोडक्शन और बेसिक समझाया है, अब अपन थोड़ा बहुत और धीरे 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 करके समझेंगे। जो जैसे लूम की जो प्रोसेस है वो तीन भागों में होती है, बीटिंग और पिकिंग।
ये दो तो बहुत ज़रूरी है, बीटिंग और पिकिंग और शेडिंग, ये तीन हैं। तो शेडिंग में शेड, बार्ब का शेड ओपन होता है, पिकिंग में वेफ्ट यान इंसर्ट होता है और बीटिंग में इंसर्ट होने के बाद वो यान को बीट करता है और कपड़ा बनता है। सिलाई हमारी बीट करती है, आगे पीछे बैक फॉरवर्ड और बैकवर्ड हो रही ना रीढ़ हमारी। तो जब वेफ्ट यान इंसर्ट हो जाता है तो वो कपड़े के रूप में तब्दील हो जाता है, कप, कपड़े का रूप ले लेता है। बाकी आप चित्र देख चुके हो, वीडियो आप चल ही रहा है आपके स्क्रीन पे, वो भी आप देख चुके हो। तो आई होप कि आपको ये काफ़ी कुछ समझ में तो आया होगा। तो बने रहिए मेरे चैनल पे।